नमस्कार दोस्तों अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी खबर इस वक्त आ रही है यूपी से कावडिया मार्ग पर दुकानों में नेम पिलेट लगाने के विवास से इस वक्त यूपी में सियासत गरम है इसी बीच बिहार के बोद गया में कुछ दुकंदारों ने अपनी मर्जी चलाना सुरू कर दिया है यहाँ दुकान पर नेम पिलेट लगाने वाले दुकंदारों ने कहा कि इस बास से उनके कारोबार पर कोई नुक्सान नहीं होगा वहीं उनकी दुकान पर हर धरम के लोग उनसे खरिदारी करने के लिए आते ही सावन के महीने में बड़ी संख्या में बोध गया के महा बोधी मंदिर में कावडिया पहुचते हैं इतना ही नहीं भगवान सिव के सभी भगते गरब गिरह में इस्टापीते सिवलिन पर पूरी स्रद्दा के साथ जल और बेल पत्र चड़ाते ही इसी को ध्यान में रखते हुए बोध गया के इस्थाने दुकंदारों ने आपसी बातचित के बाद अपनी अपनी दुकान के सामने नेम पिलेट लगा लिया है यहां के सबी हिंदू और मुस्लिम दुकंदारों ने अपनी मर्जी से अपनी फलों की दुकान के आगे नेम पिलेट लगा लिया है कुछ दुकंदारों ने बीते 20 सालों से अपनी दुकान के सामने नेम पिलेट लगाई हुई है इस बात को लेकर दुकांदारों का कहना है कि इससे उनके कारोबार पर कोई फरक नहीं पड़ता है वहीं दोस्तों इस मामले में बच्चू मालाकार जो बोध गया के फलों के कारोबारी हैं उनका कहना है कि उनकी दुकान पर देश-विदेश से कई गिरहाख खरिदारी करने आते ही, यहाँ पर किसी भी गिरहाख के साथ भेदभाव नहीं कहाता है, इसके अलावा एक अन्य दुकांदार ने इस बारे में जानकरी दी है, कि यह फलों की मंडी है और यहाँ सबी दुकांदारों पर नेम प्लेट तो जरूर लगना चाहिए, इससे अगर कल को कुछ बात हो तो उसकी पहचान हो सके और इस बात का भी पता चल सके कि कि किस दुकान से सामान लिया गया है, दुकंदारों का कहना है कि दुकान के आगे नेम पिलेट लगाने से कोई गड़बड़ी नहीं होगी दुकंदारों का कहना है कि यहाँ पर कावड़ियों का आना जाना भी लगा रहता है यहाँ इस्टान हिंदू और बोध धरम दोनों की आस्ता का केंदर माना जाता है जबकि दुस्तो विपक्ष पार्टी भी लगातार हमला वर है और दुस्तो बीजेपी सरकार पर हमला कर रही है इस समय दुस्तो इस नेम प्लेट के वज़े से यूपी के अंदर एक बार फिर से दुस्तो सरकार घिरती नजरा रही है लेकिन योगी सरकार ने अधिकारियों को सकत आदेश दिया है कावडिया जिस मार्क से आएंगे वहाँ दूस्तों सभी दुकानों पर अपनी दूस्तों नेम बिलेट लगाना अनिवार्वे कर दिया है अगर आपने नेम प्लाइट नहीं लगाई तो आप पर कानूनी कारवाई भी हो सकती है इस वक्त की सबसे बड़ी हवार आ रही है